ओम नमः सिद्धेभ्यः। जिनागम नवनीत के अनुसार आज आपको तिलोयपन्नति ग्रंथ की ओर ले चलती हूँ। तिलोयपन्नति ग्रंथ में पृष्ठ नंबर तीन सौ सैंतीस में गाथा नंबर चौदह सौ बहत्तर है, जिसके अंदर बताया है कि चौबीसों तीर्थंकर भगवान के समय चौबीस कामदेव होते हैं। काले सुजिणवराणम चौबीसाणम हवंति चौबीसा, ते बाहुबलि पमुहा कंदप्पा निर्वमायारा। अनुपम रूप के धारक, जिनके रूप की तुलना संसार में किसी के रूप से नहीं की जा सकती, ऐसे अनुपम रूप आकृति के धारक कामदेव पद से समन्वित जो बाहुबली आदि हुए हैं, महापुरुष भी चौबीस होते हैं। जैसे तीर्थंकर चौबीस होते हैं, ऐसे ही कामदेव भी चौबीस होते हैं। यानी कि विशेष पुण्य के धारक ये महापुरुष होते हैं। तो ऐसा नहीं है कि चौबीसों तीर्थंकर के काल में होते हैं। चौबीस की संख्या कामदेव की मानी है। उसमें चौबीसों के नाम भी दिए हैं। नमोकार ग्रंथ के पृष्ठ 403 पर बाहुबली, अमित तेज, श्रीधर, यशभद्र, प्रसेनजित, चंद्रवर्ण, अग्निमुक्ति, सनत कुमार, वत्सराज, कनकप्रभ, सिद्धवर्ण, शांतिनाथ, कुंथुनाथ, अरयनाथ, विजय राजा, श्रीचंद्र, राजानल, हनुमान, बलगज, वसुदेव, प्रद्युम्न, नागकुमार, श्रीपाल और जम्बू स्वामी। जम्बू स्वामी इस युग के अंतिम कामदेव माने गए। अब यहाँ क्या है, कामदेव से मतलब क्या है? जो अलौकिक, अनुपम, अद्वितीय, अनोखे अनोखे सौंदर्य से समन्वित होते हैं, ऐसे कामदेव पुण्यवान, महापुण्यवान होते हैं और इनको जन्म देने वाले माता-पिता, कुलवंश भी बहुत ही पुण्यवान होते हैं। तो ये इनको जानने का मतलब ये है, सब लोग चाहते हैं सुंदर रूप मिले, अच्छी बुद्धि मिले, अच्छा धन धान्य मिले, अच्छा स्वास्थ्य मिले, लेकिन ये कैसे मिलता है? पुण्य के प्रभाव से। पुण्य जब करते हैं तो निश्चित रूप से ऐसी संपत्तियां अनायास मिल जाती हैं। सर्वप्रथम तो ध्यान देना है कि जिनके कुल में वर्ण संकर नहीं होता, जो शुद्ध कुल और जाति वाले माता पिता से जन्म लेते हैं। अपने कुल के अंदर जो किसी प्रकार का वर्ण संकर, जाति संकर नहीं होने देते, उनके कुल में ही आगे जाकर के ऐसे महापुरुष जन्म लेते हैं, तीर्थंकर, चक्रवर्ती, कामदेव, बलदेव आदि, ये ऐसे महापुरुष जन्म लेते हैं। इसलिए अपने को अपने कुल की शुद्धि जरूर रखना चाहिए, जिसे हम कहते हैं खानदान शुद्धि। खान पान और खानदान शुद्धि ये दोनों ही परम आवश्यक होते हैं। खान पान बिगड़ने पर कभी सुधर सकता है, लेकिन खानदान यदि बिगड़ गया तो भी कभी भी तीन काल में शुद्ध होने वाला नहीं है। तो आज जो पंचम काल के अभिशाप के कारण लोग विजाति आदि विवाह, विधवा विवाह ये सब करने लगे हैं, तो उन लोगों को ध्यान देना है। कहते हैं लड़की नहीं मिली इसलिए किसी को भी ले आए। अरे भैया, पूज्यपाद स्वामी ने लिखा कि क्षुध व्यावृत्ति कवल यति कहा कालकूटम बुभुक्षु, बहुत भूख लगी है, अमृत नहीं मिल रहा तो क्या विष खा लेंगे? नहीं, विष खा के नहीं मरना, अरे दूध पी ले, अर्थात मध्यम वृत्ति का आचरण करें और कोई मध्यम श्रेणी के लड़के लड़कियों को पसंद करके अपने घर की बहू बनाएं, या फिर अपनी कन्या को ऐसे कुल में जन्म ले। हमने ऐसे ऐसे लोगों को देखा, ऐसी कन्याओं को देखा जो भावावेश में चली तो गई और उसके बाद में वे अपने बहुत परेशान होकर के अपने स्टेटमेंट लिखती हैं, मैं कहाँ आ गई मांसाहारी परिवार के अंदर, अब मुझे किसी तरह से बचा लो। तो समय रहते बालक बालिकाओं को ध्यान देना चाहिए कि हमारे माता पिता यदि कहते हैं, हमारे गुरुजन यदि कहते हैं खानदान की शुद्धि रखो, तो ये गलत नहीं है, ये हमारे कुल में आगे के लिए वो उपकार कर रहे हैं। ऐसे महापुरुषों को जन्म देने की शक्ति सामर्थ्य प्राप्त हो। ये तो हुई खानदान की शुद्धि जिनके अंदर कामदेव जैसे महापुरुष जन्म ले सकते हैं। दूसरी बात, रत्नकरण श्रावकाचार के अंदर आचार्य श्री समंतभद्र स्वामी ने कहा, उच्चैर गोत्रम प्रणतेर भोगो दानाद उपासनात् पूजा और भक्ते सुंदर रूपम स्तवनात् कीर्तिषु तपोनिधिषु। अर्थात गुरुओं की भक्ति करने से और उच्च गोत्र का बंध होता है। उच्चैर गोत्रम प्रणतेर, उनको नमन करने मात्र से उच्च गोत्र में, उच्च कुल में जन्म लेते हैं। भोगो दानात, उनको दान देने से आहार दान, औषधि दान, ज्ञान दान, जाके एक ग्रंथ दे दिया, आहार दे दिया, आहार की अनुमोदना कर ली, तो ऐसे गुरुओं की भक्ति करने से, उनको दान देने से भोगो, भोग की प्राप्ति होती है, उत्तम उत्तम भोगों की प्राप्ति होती है। दानात, उपासनात् पूजा, और उनकी उपासना करने से अपनी पूजा होती है, अपनी ख्याति फैलती है। और भक्ति सुंदर रूपम, भक्ति करने से सुंदर रूप की प्राप्ति होती है। देखो, एक मेढक ने भक्ति की भगवान जिनेंद्र की, जाकर के देवता बन गया। एक बालक ने गुरु के आहार में केवल जय हो जय हो जय हो इतना बोला, जाकर के धन्ना सेठ हो गया। ऐसे उदाहरण पढ़ते हैं, आज भी देखा जाता है कि जो लोग दान देते हैं उनके घर में कभी भी घटता नहीं। कोई जैनी आज आपको भीख मांगता नहीं दिखेगा, कोई दरिद्री नहीं दिखेगा, क्योंकि उसने जीवन में सीखा है कि अपने घर से एक मुट्ठी चावल मंदिर में जरूर जाना है, अपने को भगवान देवशास्त्र गुरु की भक्ति करना है, जितनी भी बन सके भक्ति करना है। यही कारण है कि हमारे जैन लोग कभी थोड़ा बहुत निर्धन भले हो जाएं, लेकिन दरिद्री नहीं होंगे, भीख मांगते कभी भी नहीं दिखेंगे। तो ये सब पुण्य का फल होता है। तो भक्ति सुंदर रूपम स्तवनात् कीर्तिषु तपोनिधिषु, तपोनिधियों का स्तवन करने से कीर्ति में चार चांद लग जाते हैं। भगवान ऋषभदेव की भक्ति की, उनको आहार दिया तो आज राजा श्रेयांस का नाम उनके साथ चल गया। आचार्य शांति सागर महाराज के संगपति बनकर सम्मेद शिखर की यात्रा कराई तो सेठ पूनम चंद घासीलाल का नाम उनके साथ अमर हो गया। आज हमारे कमल मंदिर प्रीत विहार दिल्ली के निवासी अनिल कुमार जी हैं और उनकी पुत्री अंति अनामिका जी हैं। Ganini Gyanmati Mataji के संघ का संचालन करते हैं, भक्ति करते हैं, भक्त बन करके संघपति का भार वहन करते हैं। आज उनका नाम कितना हो गया, यानी नाम से मतलब गर्व की बात नहीं है, लेकिन स्तवनात् कीर्तिषु, उनके स्तवन करने से कीर्ति में, यश में चार चांद लग जाते हैं। तो भव्यात्माओं, जो हमने कामदेव की बात कही, कामदेव जैसे सुंदर रूप को, सुंदर स्वस्थ शरीर को, अच्छी आयु को, अच्छे स्वर को प्राप्त करने के लिए हमें पुण्य करने की आवश्यकता है। इसलिए पुण्य करने में कभी पीछे नहीं रहें। ऐसे पुण्य के महात्म्य से ही हम कोरोना जैसी महामारी के साथ संघर्ष करके धैर्यपूर्वक उस पर विजय प्राप्त कर सकते हैं। तो हमें तो आपसे यही कहना है कि आचार्यों की यति वृषभाचार्य जैसे महान आचार्यों की पंक्तियों को जीवन में आत्मसात करें, अपने खानदान और खान पान की शुद्धि करके सुंदर सुंदर अच्छे अच्छे गुणवान संतानों को घर में जन्म देकर वंश परंपरा की वृद्धि करें और।